एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि सूजियो वेनजून से मिलने होटल जाती है। हान जिंग भी बिना उसे बताए थोड़ी दूर पर बैठा उन पर नजर रख रहा होता है। यहाँ वेनजून सूजियो को अपनी लिखी स्टोरी के बारे में बताता है, जिसमें जामुकी एक कैरेक्टर था। वो बताता है कि जामुकी एक की मैन है जिसे एक मैरिड कियान वुमेन से प्यार हो गया था और वो उसके साथ भाग जाता है, पर उस लेडी का हस्बैंड उस लेडी से बहुत प्यार करता है, वो हमेशा उसका वेट करता है। वो की मैन से बदला लेना चाहता है, पर वो एक सिंपल कियान मैन है, इसीलिए वो जामुकी का मुकाबला नहीं कर सकता है और उसकी वाइफ भी जामुकी से प्यार करती है, इसीलिए वो उन दोनों के रिश्ते को एक्सेप्ट कर लेता है और तय करता है कि वो अपने वाइफ के वापस लौटने का वेट करेगा। इतना कहकर वो सूजियो से पूछता है कि ये कहानी कैसी लगी। सूजियो कहती है कि बहुत अच्छी, क्या तुमने इसे किसी रियल इंसिडेंट पर लिखा है? इस पर वेनजून जवाब देता है कि हाँ, वो मेरा एक दोस्त है और पैलेस में इंपीरियल शेफ है। वेनजून सूजियो के बालों में फंसा एक तिनका निकालने के लिए आगे बढ़ता है, जिस पर सूजियो डर जाती है। तभी हान जिंग तेजी से सूजियो को देखने बाहर आता है तो देखता है कि वेनजून सूजियो के बालों में से तिनका निकाल रहा है। ये देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है। तभी वेनजून के असिस्टेंट की नजर हान जिंग पर पड़ती है तो वो उसे इशारे से बाहर बुलाकर खुद भी बाहर जाता है। हान जिंग भी उसके पीछे जाता है। यहाँ दोनों में फाइट होती है, क्योंकि असिस्टेंट को लग रहा था कि हान जिंग और सूजियो मिलकर उसके मास्टर के खिलाफ कोई साजिश कर रहे हैं। तभी हान जिंग की नजर असिस्टेंट की रिंग पर पड़ती है तो उसे याद आता है कि ऐसी ही रिंग उस नकाबपोश ने भी पहनी थी जो बाथ हाउस पर मिला था। वो समझ जाता है कि वो नकाबपोश या असिस्टेंट ही था। वो इस बारे में असिस्टेंट से पूछता है तो असिस्टेंट ये एक्सेप्ट करता है कि वो मर्डर के बाद बाथ हाउस गया था, क्योंकि उसे वहां जाकर मर्डर का पता करने के लिए वेनजून ने कहा था। Actually Wenjun second Qian prince है और वो सीक्रेटली ड्रामा और ओपेराज की स्टोरी लिखा करता है। जब उसने इस मर्डर केस के बारे में सुना तो वो इसके ऊपर भी एक बुक लिखना चाहता था, इसलिए वो भी इस बारे में सीक्रेटली इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। यहाँ असिस्टेंट हान जिंग को प्रिंस के साथ मिलकर काम करने के लिए कुछ सोने के पैसे भी देता है, क्योंकि हान जिंग के पास ही पैसों की कमी आ चुकी थी, इसलिए वो पैसे ले लेता है। इधर वेनजून सूजियो को जबरदस्ती थिएटर में अपना लिखा हुआ प्ले दिखाने ले जाता है। यहाँ आकर सूजियो पहले तो डर जाती है, पर प्ले में एक छोटी बच्ची और उसके फादर को देखकर उसे अपने बचपन की यादें ताजा हो जाती हैं। वेनजून उससे पूछता है कि तुम्हें प्ले कैसा लगा, तो सूजियो प्ले की तारीफ करती है। इसके बाद दोनों रेस्टोरेंट वापस आते हैं। यहाँ वेनजून सूजियो को अपने प्ले की स्क्रिप्ट के बारे में डिस्कस करने के लिए अपने घर बुलाता है। तभी वहाँ हान जिंग और असिस्टेंट आ जाते हैं। यहाँ असिस्टेंट वेनजून को प्रिंस कहता है, तो सूजियो ये जानकर शॉक्ड होती है कि वेनजून एक कियान प्रिंस है। वो हान जिंग से पूछती है कि क्या तुम ये जानते थे? हान जिंग कहता है कि हाँ, मुझे सब पहले से पता था, यहाँ असिस्टेंट हान जिंग और सुजियो को वेनजून की हेल्प के लिए पैलेस आने पर इनवाइट करता है, जिस पर दोनों ही एग्री हो जाते हैं। नेक्स्ट डे वो दोनों वेनजून के पैलेस जाने के लिए रवाना होते हैं। यहाँ सुजियो इस बात पर हैरान थी कि हान जिंग इतनी आसानी से उसके साथ जाने के लिए कैसे मान गया। वो इस बारे में हान जिंग से पूछती है, पर हान जिंग उसे कुछ कहाँ बताने वाला था। तभी उसकी नजर सोने के पैसों वाली पोटली पर पड़ती है तो वह झपट कर उसे उठा लेती है और हान जिंग से पूछती है कि तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आए, जरूर तुमने कहीं चोरी की होगी। वो हान जिंग से उन पैसों में नब्बे परसेंट हिस्सा मांगती है और कहती है कि अगर तुम मुझे नहीं दोगे तो मैं तुम्हें रॉयल सोल्जर से अरेस्ट करवा दूंगी। इस पर हान जिंग को मजबूरन एग्री होना पड़ता है, पर तभी सूजियो पर उसकी बीमारी का दौरा पड़ता है और वो हान जिंग को पकड़ने की कोशिश करती है, पर हान जिंग उससे दूर हो जाता है और उससे अपना सारा पैसा वापस मांगता है, जिस पर सूजियो को हार माननी पड़ती है और वो हान जिंग को नब्बे परसेंट देकर खुद दस परसेंट पर ही एग्री हो जाती है। तब जाकर कहीं हान जिंग उसे अपना हाथ टच करने देता है। इसके बाद दोनों वेनजून के पैलेस पहुंचते हैं। वेनजून उनका वेलकम करता है और उन्हें लंच भी ऑफर करता है। इतना सारा इंतजाम देखकर सूजियो काफी खुश थी, पर हान जिंग मुंह फुलाए बैठा होता है क्योंकि अंदर ही अंदर वह वेनजून से जल रहा था। यहाँ वेनजून उन दोनों से कहता है कि वो भी इस केस की इन्वेस्टिगेशन में शामिल होना चाहता है ताकि वो अपनी स्टोरी को रियलिस्टिक टच दे सके। इस पर सूजियो मान जाती है और हान जिंग को भी किसी तरह मना लेती है। अब सूजियो इंपीरियल शेफ से मिलना चाहती थी तो वो बहाना बनाते हुए वेनजून से कहती है कि मैंने सुना है कि इंपीरियल शेफ काफी अच्छा खाना बनाते हैं, मैं अपनी मदर को सरप्राइज देने के लिए कुछ फूड डिशेस इंपीरियल शेफ से सीखना चाहती हूँ, वो आपके फ्रेंड हैं तो क्या आप मुझे उनसे मिलवा सकते हैं? इस पर वेनजून एग्री हो जाता है। वो कहता है कि तुम उनसे मिल सकती हो, पर तुम्हें इंपीरियल किचन तक जाने के लिए मेड के कपड़े पहनने होंगे ताकि किसी को कुछ पता ना चल सके। इस पर सूजियो भी एग्री हो जाती है। वेनजून उसे बताता है कि कल शाही दावत का इंतजाम किया जाएगा, इसलिए मैं तुम्हें कल ले जाऊंगा ताकि तुम अच्छे अच्छे फूड डिशेस सीख सको। इस पर सूजियो कल आने का वादा करके हान जिंग के साथ वहां से चली जाती है। वापसी में हान जिंग वेनजून की कंपटीशन में सूजियो को एक महंगे की रेस्टोरेंट में लेकर जाता है। यहाँ वो एक बड़ी सी टेबल बुक करके ढेर सारी की फूड डिशेज ऑर्डर करता है, पर वो गुस्से में खुद सूजियो से दो मीटर दूर बैठता है। सूजियो को कोई भी डिशेज पसंद नहीं आ रही होती तो हान जिंग उसके पास आकर उसे जबरदस्ती खिलाने लगता है। ये नज़ारा कुछ की मैंस देखते हैं और कहते हैं कि ये की मैन एक की रेस्टोरेंट में अपनी कियान गर्लफ्रेंड को लेकर आया है और इतने धड़ल्ले से सबके सामने उसे खाना खिला रहा है। ये बातें सुनकर बेचारा हान जिंग वापस अपनी जगह पर जाकर बैठ जाता है। सूजियो हान जिंग को नेक्स्ट डे मेड बनकर इंपीरियल शेफ से मिलने चलने को कहती है, पर हान जिंग ऐसा करने पर बिल्कुल भी एग्री नहीं होता।
नेक्स्ट सीन में हान जिंग अपने असिस्टेंट के लिए ढेर सारा खाना लेकर जाता है और उसे वो सोने के पैसे भी दिखाता है जो उसे वेन जून के असिस्टेंट ने दिए थे। इतने सारे पैसे देखकर वो काफी हैरान होता है। हान जिंग उसे सुबह होने से पहले इंपीरियल शेफ के घर का एड्रेस पता करने का ऑर्डर देता है। इस पर उस बेचारे को तुरंत पता करने के लिए निकलना पड़ता है। नेक्स्ट डे सोजियो मेड के कपड़े में वेन जून के साथ इंपीरियल शेफ के पास जाती है। वेन जून उसे वहीं छोड़कर वापस चला जाता है। इंपीरियल शेफ उसे काफी प्यार से बात करता है, पर सोजियो को उसका बिहेवियर काफी सस्पिशियस लगता है। बातों ही बातों में वो शेफ से उसकी वाइफ के बारे में पूछती है तो वो भी उसे वही बातें बताता है जो वेन जून ने उसे बताई थी। वो सोजियो को कैरेट से एक रैबिट बनाकर भी देता है और बताता है कि उसकी वाइफ को रैबिट बहुत ज्यादा पसंद थे और वो घर पर बहुत सारे रैबिट्स रखा करती थी। इन्हीं बातों के दौरान सोजियो शेफ के हाथ पर एक जख्म देखती है जो कि बर्फ से काम करने की वजह से लगा हुआ दिख रहा था। अब सोजियो को शक होता है तो वह चुपके से फूड स्टोरेज की चाबी लेकर फूड स्टोरेज जाती है, पर गार्ड उसे अंदर जाने नहीं देता। इस पर वो गार्ड को बताती है कि उसे शेफ ने कुछ इंग्रेडिएंट्स लाने के लिए भेजा है और उन्होंने मुझे यहाँ की चाबी भी दी है। इतना कहकर वो चाबी दिखाती है तो गार्ड उसे अंदर जाने की परमिशन दे देता है। सोजियो को स्टोरेज रूम में जाता हुआ शेफ देख लेता है। इधर हान जिंग का असिस्टेंट उसे शेफ के घर का एड्रेस बताता है तो हान जिंग उस घर के अंदर जाता है। यहाँ उसे सोजियो का बैच मिलता है जो कि सड़क पर गिर गया था और ड्रम ले जाने वाले बंदे ने उठाया था। यहाँ हमें पता चलता है कि वह ड्रम ले जाने वाला बंदा कोई और नहीं बल्कि शेफ ही था। हान जिंग सोजियो के बैच को लेकर बाकी के घर की तलाशी लेता है तो उसे एक रूम में ढेर सारे रैबिट्स की डेड बॉडीज मिलती है जो कि अब सड़ चुकी थी। इधर सेफ स्टोरेज रूम के गार्ड के पास आता है और उसे कुछ काम का कहकर बाहर भेज देता है और स्टोरेज रूम का दरवाजा बंद कर देता है। इधर सोजियो स्टोरेज रूम के अंदर आइस रूम में जाती है जहां ढेर सारे फ्रोजन बॉक्सेस रखे होते हैं। यहाँ एक बॉक्स को जब वो खोलती है तो उसके अंदर से उसे सेफ के वाइफ की डेड बॉडी मिलती है। वो ये देखकर डर जाती है और डर के मारे।